गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ का गृह शिल्प का पाठ एक स्वास्थ्य। इसके अंतर्गत हम पिछले दो अंकों में पढ़ चुके हैं कि कुपोषण क्या है और इसको कैसे पहचाना जा सकता है और इससे कैसे बचा जा सकता है। अब हम पढ़ेंगे कि कुपोषण के कारण क्या-क्या रोग होते हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुपोषण, मेल न्यूट्रिशन। शरीर में पोषक तत्वों की कमी या अधिकता से कुपोषण होता है। कुपोषण के कारण अपर्याप्त भोजन, अनुपयुक्त भोजन, जागरूकता की कमी, अस्वच्छ वातावरण, गरीबी, भोज्य पदार्थों में मिलावट, अतिपोषण, जनसंख्या वृद्धि। कुपोषण से होने वाले रोग। क्वाशियोरकर, बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाला क्वाशियोरकर मुख्य रोग है। इस रोग में बच्चों के शरीर की वृद्धि रुक जाती है, उन्हें भूख कम लगती है तथा शरीर पर सूजन आ जाती है, बाल रूखे तथा चमक रहित हो जाते हैं, त्वचा रूखी हो जाती है और उस पर काले चकत्ते पड़ जाते हैं, आँखें कमज़ोर हो जाती हैं। उपचार, आइए देखें इसके उपचार के लिए क्या करना चाहिए। क्वाशियोरकर रोग का मुख्य कारण प्रोटीन की कमी होना है। अतः बच्चों को प्रोटीन युक्त आहार जैसे मटर, मूंग, चना, अरहर, सोयाबीन आदि दालें भोजन में देना चाहिए। इसके अतिरिक्त अनाज, मूंगफली, दूध आदि का सेवन भी लाभदायक होता है। दूसरा रोग है सूखा रोग। सूखा रोग रिकेट्स। रिकेट्स शरीर में कैल्शियम एवं विटामिन डी की कमी की कमी हो जाने से बच्चों में सूखा रोग, अस्थि दुर्बलता या रिकेट्स हो जाता है। शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस दोनों तत्व हड्डियों व दांतों का निर्माण एवं उनको स्वस्थ बनाए रखने का कार्य करते हैं। जब बालक के अंग तेजी से बढ़ रहे होते हैं तो उन्हें अस्थि तंत्र के निर्माण के लिए कैल्शियम और फास्फोरस दोनों खनिजों की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। इसके अभाव में बच्चे का विकास कम होता है तथा शरीर अत्यंत दुर्बल हो जाता है।
जिसे सूखा रोग कहते हैं। सूखा रोग न हो इसके लिए बढ़ते हुए बच्चों को प्रतिदिन डेढ़ ग्राम कैल्शियम और डेढ़ ग्राम फास्फोरस की आवश्यकता होती है। सूखा रोग शरीर में कैल्शियम, फास्फोरस एवं विटामिन डी की कमी से होता है। उपचार में देखिए क्या क्या करना है। अतः इन तत्वों की पूर्ति हेतु दूध, दही, पनीर, अंडा, दाल, फल तथा पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। दैनिक आहार में दूध लेना चाहिए। अब इसका अभ्यास कार्य देखते हैं। पहला प्रश्न है, कुपोषण किन कारणों से होता है? इससे होने वाले किसी एक रोग के लक्षण व उपचार लिखिए। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? नंबर तीसरा प्रश्न है, हड्डियों व दांतों के निर्माण में कौन सा खनिज लवण सहायक होता है? इसी के साथ आज का यह अंक समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे नए अंक के साथ। बाय बाय बच्चों।